Tatsat, Jainendra Kumar. एक गहन वन में दो शिकारी पहुँचे। वो पुराने शिकारी थे। शिकार की टोह में दूर दूर घूम रहे थे, लेकिन ऐसा घना जंगल उन्हें कभी नहीं मिला था। देखते ही जी में दहशत होती थी। वहाँ एक बड़े पेड़ की छां में उन्होंने वास किया और आपस में बातें करने लगे। एक ने कहा, आह, कैसा भयानक जंगल है। दूसरे ने कहा, और कितना घना। इसी तरह कुछ देर बात करके और विश्राम करके वो शिकारी आगे बढ़ गए। उनके चले जाने पर पास के शीशम के पेड़ ने बड़ के पेड़ से कहा, बड़ दादा, अभी तुम्हारी छां में ये कौन थे? वो गए? बड़ ने कहा, हाँ गए, तुम उन्हें नहीं जानते हो? शीशम ने कहा, नहीं, वे बड़े अजब मालूम होते थे। कौन थे दादा? दादा ने कहा, जब मैं छोटा था तब इन्हें देखा था। इन्हें आदमी कहते हैं। इनमें पत्ते नहीं होते, तना ही तना होता है। देखा, वो चलते कैसे हैं? अपने तने की दो शाखों पर ही चलते चले जाते हैं। शीशम, ये लोग इतने ही ओछे रहते हैं, ऊँचे नहीं उठते, क्यों दादा? बड़ दादा ने कहा, हमारी तुम्हारी तरह इनमें जड़ें नहीं होती, बढ़े तो काहे पर? इससे वो इधर उधर चलते रहते हैं। ऊपर की ओर बढ़ना उन्हें नहीं आता, बिना जड़ न जाने वो जीते किस तरह हैं। इतने में बबूल, जिससे साफ़ हवा छनकर निकल जाती थी, रुकती नहीं थी और जिसके तन पर कांटे थे, बोला, दादा, ओ दादा, तुमने बहुत दिन देखे हैं, बताओ कि किसी वन को भी देखा है? ये आदमी किसी भयानक वन की बात कर रहे थे, तुमने उस भयावने वन को देखा है? शीशम ने कहा, दादा, हाँ सुना तो मैंने भी है, वो वन क्या होता है? बड़ दादा ने कहा, सच पूछो तो भाई, इतनी उम्र हुई, उस भयावने वन को तो मैंने भी नहीं देखा। सभी जानवर मैंने देखे हैं, शेर, चीता, भालू, हाथी, भेड़िया, पर वन नाम के जानवर को तो मैंने अब तक नहीं देखा। एक ने कहा, मालूम होता है वो शेर चीतों से भी डरावना होता होगा। दादा ने कहा, डरावना जाने तुम किसे कहते हो, हमारी तो सबसे प्रीति है। बबूल ने कहा, दादा, प्रीति की बात नहीं है, मैं तो अपने पास कांटे रखता हूँ, पर वो आदमी वन को भयावना बताते थे, ज़रूर वो शेर चीतों से बढ़कर होगा। दादा, सो तो होता ही होगा। आदमी एक टूटी सी टहनी से आग की लपट छोड़कर शेर चीतों को मार देता है। उन्हें ऐसे करते हमने अपने सामने देखा है, पर वन की लाश हमने कभी नहीं देखी। वो ज़रूर कोई बहुत खौफनाक जीव होगा।
इस तरह की बातें उनमें होने लगी। वन को उनमें से कोई नहीं जानता था। आसपास के और पेड़, साल, सेमर, सीरस उस बातचीत में हिस्सा लेने लगे। वन को कोई मानना नहीं चाहता था। किसी को उसका कुछ पता नहीं था, पर अज्ञात भाव से उसका डर सबको था। इतने में पास ही जो बांस खड़ा था और जो जरा हवा चलने पर खड़ खड़ सन सन करने लगता था, उसने अपनी जगह से ही सीटी की आवाज देकर कहा, मुझे बताओ, मुझे बताओ, क्या बात है? मैं पोला हूँ, मैं बहुत कुछ जानता हूँ। बड़ दादा ने गंभीर वाणी से कहा, तुम तीखा बोलते हो। बात यह है कि बताओ, तुमने वन देखा है? हम सब लोग उसको जानना चाहते हैं। बांस ने रीति आवाज से कहा, मालूम होता है हवा मेरे भीतर के रिक्त में वन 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 कहती हुई घूम गई है, पर ठहरती नहीं। हर घड़ी सुनता हूँ वन है वन है, पर मैं उसे जानता नहीं। क्या किसी ने उसको देखा है? क्या किसी को वो दिखा है? बड़ दादा ने कहा, बिना जाने फिर तुम इतना तेज क्यों बोलते हो? बांस ने सन सन की ध्वनि में कहा, मेरे अंदर हवा इधर से उधर बहती रहती है। मैं खोखला जो हूँ, मैं बोलता नहीं, बजता हूँ। हवा ही मुझमें बोलती है। बड़ ने कहा, वंश बाबू तुम घने नहीं हो, सीधे ही सीधे हो। कुछ भरे होते तो झुकना जानते, लंबाई में सब कुछ नहीं है। वंश बाबू ने तीव्रता से खड़ खड़ सन सन किया कि ऐसा अपमान वो नहीं सहेंगे। देखो वो कितने ऊंचे हैं। बड़ दादा ने उधर से आंख हटाकर फिर और लोगों से कहा कि हम सबको घास से इसके विषय में पूछना चाहिए। उसकी पहुंच तो सब कहीं है, वो कितनी व्याप्त है और ऐसे बिछी रहती है कि किसी को उससे कोई शिकायत नहीं होती। तब सबने घास से पूछा, घास री घास, तू वन को जानती है? घास ने कहा, नहीं तो दादा, मैं उन्हें नहीं जानती। लोगों की जड़ों को जानती हूँ, उनके फल मुझसे ऊंचे रहते हैं। पदतल के स्पर्श से सबका परिचय मुझे मिलता रहता है। जब मेरे सिर पर ज्यादा चोट पड़ती है तो समझती हूँ कि ये ताकत का प्रमाण है। धीमे कदम से मालूम होता है कि कोई दुखियारा जा रहा है। दुख से मेरी बहुत बनती है दादा, मैं उसी को चाहती हुई यहाँ से वहां तक बिछी रहती हूँ। सभी कुछ मेरे ऊपर से निकलता है, पर वन को मैंने अलग करके कभी नहीं पहचाना। दादा ने कहा, तुम कुछ नहीं बतला सकती? घास ने कहा, मैं बेचारी क्या बतला सकती हूँ दादा। तब बड़ी कठिनाई हुई। बुद्धिमती घास ने भी जवाब दे दिया। वाग्मी वंश बाबू भी कुछ न बता सके और बड़ दादा स्वयं अत्यंत जिज्ञासु थे। किसी की समझ में ये नहीं आया कि वन नाम के भयानक जंतु को कहाँ से और कैसे जाना जाए। इतने में पशुराज सिंह वहां आए। पैने दांत थे, बालों से गर्दन शोभित थी, पूंछ उठी थी। धीमी गर्वीली गति से वो वहां आए और किलक किलक कर बहते जाते हुए निकट के एक चश्मे में से पानी पीने लगे। बड़ दादा ने पुकार कर कहा, ओ सिंह भाई, तुम तो बड़े पराक्रमी हो, जाने कहाँ कहाँ छापा मारते हो, एक बात तो बताओ भाई। शेर ने पानी पीकर गर्व से ऊपर को देखा और दहाड़ कर कहा, कहो, क्या कहते हो? बड़ दादा ने कहा, भाई हमने सुना है कि कोई वन होता है जो यहाँ आसपास है और बड़ा भयानक है। हम तो समझते थे कि तुम सबको जीत चुके हो, उस वन से कभी तुम्हारा मुकाबला हुआ है? बताओ तो वो कैसा होता है? शेर ने दहाड़ कर कहा, लाओ सामने वो वन, जो अभी मैं उसे चीर फाड़ कर न रख दूं तो मेरे सामने वो भला क्या हो सकता है? बड़ दादा ने कहा, अच्छा तो वन से कभी तुम्हारा सामना नहीं हुआ? शेर ने कहा, सामना होता तो क्या वो जीता बच सकता था? मैं अभी दहाड़ देता हूँ, हो अगर कोई वन तो आए सामने, खुली चुनौती है, या तो वो या मैं हूँ। ऐसा कहकर उस वीर सिंह ने वो तुमुल घोर गर्जन किया कि दिशाएं कांपने लगी। बड़ दादा के देह के पत्र खड़खड़ करने लगे। उनके शरीर के कोटर में वास करते हुए शावक ची ची कर उठे। चहुं ओर जैसे आतंक भर गया, पर वो गर्जन गूंज कर रह गई। हुंकार का उत्तर कोई नहीं आया। सिंह ने उस समय गर्व से कहा, तुमने ये कैसे जाना कि कोई वन है और आसपास रहता है? जब मैं हूं आप सब निर्भय रहिए कि कोई वन नहीं है, कहीं नहीं है। मैं हूं तब किसी और का खटका आपको नहीं रखना चाहिए। बड़ दादा ने कहा, आपकी बात सही है, मुझे यहाँ सदियां हो गई हैं। वन होता तो दिखता अवश्य, फिर आप हो तब कोई और क्या होगा। पर वो दो शाखा पर चलने वाले जीव जो आदमी होते हैं, वो ही यहाँ मेरी छाया में बैठकर उस वन की बातें कर रहे थे। ऐसा मालूम होता है कि ये बेजड़ के आदमी हमसे ज्यादा जानते हैं। सिंह ने कहा, आदमी को मैं खूब जानता हूँ, मैं उसे खाना पसंद करता हूँ। उसका मांस मुलायम होता है, लेकिन वो चालाक जीव है। उसको मुंह मारकर खा डालो तब तो वो अच्छा है, नहीं तो उसका भरोसा नहीं करना चाहिए। उसकी बात बात में धोखा है। बड़ दादा तो चुप रहे, लेकिन औरों ने कहा कि सिंहराज, तुम्हारे भय से बहुत से जंतु छुप कर रहते हैं, वो मुंह नहीं दिखाते। वन भी शायद छिप कर रहता हो। तुम्हारा दबदबा कोई कम तो नहीं है। इससे जो सांप धरती में मुंह गाड़ कर रहते हैं, ऐसी भेद की बातें उनसे पूछनी चाहिए। ये रहस्य कोई तो जानता ही होगा। तो अंधेरे में मुंह गाड़ कर रहने वाले सांप जैसे जानवर को तो जरूर सब कुछ पता होगा। हम पेड़ तो उजाले में सिर उठाए खड़े रहते हैं, इसलिए हम बेचारे क्या जाने। शेर ने कहा, मैं जो कहता हूं वही सच है, उसमें शक करने की हिम्मत ठीक नहीं। जब तक मैं हूं कोई डर न करो, कैसा सांप या जैसा कुछ और, क्या मुझसे कोई ज्यादा जानता है? बड़ दादा ये सुनते हुए अपनी दाढ़ी की जटाएं नीचे लटकाए बैठे रह गए, कुछ बोले नहीं। औरों ने भी कुछ नहीं कहा। बबूल के कांटे जरूर उस वक्त तन कर कुछ उठाए थे, लेकिन फिर भी बबूल ने धीरज नहीं छोड़ा और मुंह नहीं खोला। अंत में जम्हाई लेकर मंथर गति से सिंह वहां से चला गया।
भाग्य की बात, साँझ की झुटपुटा होते होते चुप चुप घास में से जाते हुए दिख गए चमकीली देह के नागराज। बबूल की निगाह तीखी थी, झट से बोला, दादा, ओ बड़दादा, वो जा रहे हैं सर्पराज। ज्ञानी जीव हैं, मेरा तो मुँह उनके सामने कैसे खुले? आप जरा पूछो तो कि वन का ठौर ठिकाना क्या उन्होंने कभी देखा है? बड़दादा शाम से ही मौन हो रहते थे, वो उनकी पुरानी आदत थी। बोले, संध्या आ रही है, इस समय वाचालता ठीक नहीं। बबूल झक्की ठहरे, बोले, बड़दादा, सांप धरती से इतना चिपक कर रहते हैं कि सौभाग्य से हमारी आँखें उन पर पड़ती हैं और ये सर्प अतिशय श्याम हैं, इससे उतने ही ज्ञानी होंगे। वर्ण देखिए ना कैसा चमकता है, अवसर नहीं खोना चाहिए, इनसे कुछ रहस्य पा लेना चाहिए। बड़ दादा ने तब गंभीर वाणी से सांप को रोककर पूछा कि हे नाग, हमें बताओ कि वन का वास कहाँ है और वो स्वयं क्या है? सांप ने आश्चर्य से कहा, किसका वास? कौन सा जंतु? और उसका वास तो पाताल तक तो कहीं नहीं। बड़ दादा ने कहा कि हम में से कोई भी उस संबंध में कुछ नहीं जानता, तुमसे जानने की आशा रखते हैं। जहाँ जरा छिद्र हो वहाँ तुम्हारा प्रवेश है, कोई टेढ़ा मेढ़ापन तुमसे बाहर नहीं, इसी करते तुमसे पूछा है। सांप ने कहा, मैं धरती के सारे गर्त जानता हूँ, भीतर दूर तक बैठकर उसकी अंतर्भेद को पहचानने में लगा रहता हूँ। वहाँ ज्ञान की खान है, अब तुमको क्या बतलाऊं, तुम नहीं समझोगे। तुम्हारा वन, लेकिन कोई गहराई की सच्चाई नहीं जान पड़ती, वो तो कोई बनावटी और सतही चीज है। मेरा वैसा ऊपरी और उथली बातों से कोई वास्ता नहीं। बड़दादा ने कहना तो चाहा कि वो, पर सांप ने कहा वो फर्जी है, और ये कहकर वो आगे बढ़ गए। मतलब ये कि सब जीव जंतु और पेड़ पौधे आपस में मिले और पूछताछ करने लगे कि वन को कौन जानता है और वो है क्या, कहाँ है। उनमें सबको ही अपना अपना ज्ञान था, अज्ञानी कोई नहीं था, पर उस वन का जानकार कोई भी नहीं था। एक नहीं जाने, दो नहीं जाने, दस बीस नहीं जाने, लेकिन जिसको कोई भी नहीं जानता, ऐसी भी भला कोई चीज कभी हुई है या हो सकती है। इसलिए उन जंगली जंतुओं में और वनस्पतियों में खूब चर्चा हुई। ऐसी चर्चा हुई कि विद्याओं पर विद्याएँ उसमें से प्रस्तुत हो आईं। अंत में तय पाया गया कि दो टांगों वाला आदमी ईमानदार जीव नहीं है। उसने तभी वन की बात बनाकर कह दी, वन बन गया, सच में वन जैसा कुछ नहीं है। उस निश्चय के समय बड़दादा ने कहा, भाइयों, उन आदमियों को फिर आने दो। इस बार साफ साफ उन्हीं से पूछना चाहिए कि बताएँ वन क्या है। बताएँ तो बताएँ, नहीं तो खामखा झूठ बोलना छोड़ दें। लेकिन उनसे पूछने से पहले उस वन से दुश्मनी ठानना हमारे लिए ठीक नहीं। वो भयावता बताते हैं, जाने वो और क्या हो। लेकिन बड़ दादा की वहाँ विशेष चली नहीं। जवानों ने कहा कि ये बूढ़े हैं, इनके मन में तो डर बैठा है, और जंगल के न होने का फैसला पास हो गया।
एक रोज आफत के मारे फिर वो शिकारी उसी जगह आए। उनका आना था कि जंगल जाग उठा। बहुत से जीव, जंतु, झाड़ी, पेड़ तरह तरह की बोली बोलकर अपना विरोध दर्शाने लगे, मानो वो उन आदमियों की भर्त्सना कर रहे हों। आदमी बेचारे को अपनी जान का संकट मालूम होने लगा। उन्होंने अपनी बंदूकें संभाली। इस टूटी सी टहनी को जो आग उगलती है वो बड़ दादा पहचानते थे। उन्होंने बीच में पड़कर कहा, अरे तुम लोग इतना अधीर क्यों होते हो? इन आदमियों के खत्म हो जाने से तुम्हारा हमारा फैसला निर्भ्रम कहलाएगा। जरा तो ठहरो। गुस्से से कहीं ज्ञान हासिल होता है? ठहरो, इन आदमियों से उस सवाल पर मैं खुद निपटारा किए लेता हूँ। ये कहकर बड़ आदमियों से मुखातिब होकर बोला, भाई आदमियों, तुम भी इस पोली चीज का मुंह नीचा करके रखो जिनमें तुम आग भरकर लाते हो। डरो मत। अब ये बताओ कि वो जंगल क्या है जिसकी तुम बात किया करते हो? बताओ वो कहाँ है? आदमियों ने अभय पाकर अपनी बंदूकें नीचे कर ली और कहा, जंगल? यही तो है जंगल जहां हम सब हैं। उनका इतना कहना था कि ची ची की की सवाल पर सवाल होने लगे। जंगल यहाँ कहाँ है? कहीं नहीं है। तुम हो, मैं हूँ, ये है, वो है, जंगल फिर कहाँ हो सकता है? तुम झूठे हो, धोखेबाज, स्वार्थी, खत्म करो इन्हें। आदमी ये देखकर डर गए। वो बंदूकें संभालना चाहते थे कि बड़ दादा ने मामला संभाला और पूछा, सुनो आदमियों, तुम झूठे साबित होंगे तभी तुम्हें मारा जाएगा। क्या ये आग फेंकने लिए फिरते हो? तुम्हारी बोटी का पता भी न चलेगा। और अगर झूठे नहीं हो तो बताओ जंगल कहाँ है। उन दोनों आदमियों में से प्रमुख ने विस्मय से और भय से कहा, हम सब जहां हैं वही तो जंगल है। बबूल ने अपने कांटे खड़े करके कहा, बको मत, वो सेमर है, वो सीरस है, साल है, घास है, वो हमारे सिंगराज हैं, वो पानी है, वो धरती है, तुम जिसकी छां में हो वो हमारे बड़ दादा हैं। तब तुम्हारा जंगल कहाँ है? दिखाते क्यों नहीं? तुम हमको धोखा नहीं दे सकते। प्रमुख पुरुष ने कहा, ये सब कुछ जंगल ही है। इस पर गुस्से से भरे हुए कई वंचरों ने कहा, बात से बचो नहीं, ठीक से बताओ, नहीं तो तुम्हारी खैर नहीं। अब आदमी क्या कहें? परिस्थिति देखकर वो बेचारे जान से निराश होने लगे। अपनी मानवीय बोली में, अब तक वो प्राकृतिक बोली में बोल रहे थे, अपनी मानवीय बोली में एक ने कहा, यार ये क्यों नहीं कह देते कि जंगल नहीं है, देखते नहीं किन से पाला पड़ा है। दूसरे ने कहा, भाई मुझसे तो नहीं कहा जाएगा। तो क्या मरोगे? अब सदा कौन जिया है, इससे इन भोले प्राणियों को भुलावे में कैसे रखूं? ये कहकर प्रमुख पुरुष ने सबसे कहा, भाइयों, जंगल कहीं दूर या बाहर नहीं है, आप लोग सभी वही हो। इस पर फिर गोलियों से सवालों की बौछार उन पर पड़ने लगी। क्या कहा, मैं जंगल हूं? तब बबूल कौन है? झूठ, क्या मैं ये मानूं कि मैं बांस नहीं जंगल हूं? मेरा रोम रोम कहता है कि मैं बांस हूं, और मैं घास, और मैं शेर, और मैं सांप।
इस भांति ऐसा शोर मचा कि उस बेचारे आदमी की अकल गुम होने को आई। बड़ दादा न हो तो आदमियों का काम वहां तमाम था। उस समय आदमी और बड़ दादा में कुछ ऐसी धीमी धीमी बातचीत हुई कि कोई भी कुछ भी न सुन सका। बातचीत के बाद वो पुरुष उस विशाल बड़ के वृक्ष के ऊपर चढ़ता दिखाई दिया। चढ़ते चढ़ते वो उसकी सबसे ऊपर की फुनगी पर पहुंच गया। वहां दो नए नए पत्तों की जोड़ी खुले आसमान की तरफ मुस्कुराती हुई देख रही थी। आदमी ने उन दोनों को बड़े प्रेम से पुचकारा। पुचकारते समय ऐसा मालूम हुआ जैसे मंत्र रूप में उन्हें कुछ संदेश भी दिया हो। वन के प्राणी ये सब कुछ स्तब्ध भाव से देख रहे थे। उन्हें कुछ समझ में न आ रहा था। देखते ही देखते पत्तों की वो जोड़ी उद्विग्न हुई, मानो उनमें चैतन्य भर आया। उन्होंने अपने आस पास और नीचे देखा। जाने उन्हें क्या दिखाई दिया कि वो कांपने लगे। उनके तन में लालिमा व्याप गई। कुछ क्षण बाद मानो वे एक चमक से चमक आए, जैसे उन्होंने खंड को कुल में देख लिया हो। देख लिया कि कुल है, खंड कहाँ है। वो आदमी जब नीचे उतर आया और अन्य वंचरों के समकक्ष खड़ा था, बड़ दादा ऐसे स्थिर शांत थे मानो योग मग्न हो कि सहसा उनकी समाधि टूटी। वो जागे, मानो उन्हें अपने चरम शीर्ष से अभ्यंतर अभ्यंतर में से तभी कोई अनुभूति उन्हें प्राप्त हुई। उस समय सब ओर एक सप्रश्न मौन व्याप्त था। उसे भंग करते हुए बड़ दादा ने कहा, वो है। कहकर वो चुप हो गए। साथियों ने दादा को संबोधित करते हुए कहा, दादा, दादा। दादा ने इतना ही कहा, वो है, वो है। कहाँ है, कहाँ है? सब कहीं हैं, सब कहीं हैं, और हम, हम नहीं हैं। वो है, वो है।